दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले तो आप चैनल पर जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मिलेंगे आपको MS Excel, वर्ड और Powerpoint से रिलेटेड सारे लेटेस्ट वीडियोस और tricks और टिप्स। और फिलहाल हम सीख रहे हैं MS Excel में चार्ट बनाना, जिसको आप Excel में यूज़ कर सकते हैं, वर्ड में कन्वर्ट कर सकते हैं और आपकी पीपीटी में भी यूज़ कर सकते हैं। तो आज जो हम सीखने वाले हैं वो है Slide Chart. Slide Chart क्या होता है कि इस तरह से स्लाइडिंग, अ, इमेज दिखती है, जिसमें हमारे जो भी नंबर्स अपडेट होते हैं वो इस तरह से दिखते हैं। ये स्लाइड ऊपर नीचे होके आपको इमेज दिखेगा। तो इसको बनाते कैसे हैं, इसके लिए मैंने एक सेपरेट शीट में सेम डेटा ले लिया है। अब देखिए यहाँ पर डेटा क्या है, टारगेट, एक्चुअल, उसका अचीवमेंट, और एक सपोर्ट कॉलम ले लिया है जिसमें हमने 100 नंबर्स डाल दिया है, क्योंकि 100% टारगेट को दिखाने के लिए। अब ये दो कॉलम की मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, तो इसको तो मैं कंट्रोल ज़ीरो से हाइड कर देता हूँ। सिलेक्ट किया और कंट्रोल ज़ीरो कर दिया तो ये दोनों कॉलम मेरे हाइड हो गए। अब ये तीन कॉलम के बेस पे मेरा चार्ट बनेगा। सिलेक्ट किया हमने डेटा। सबसे पहले करना है आपको इंसर्ट में जाके एक नॉर्मल चार्ट ले लेना है आपको, बेसिक चार्ट ले लें आप, क्लस्टर्ड कॉलम चार्ट ले लें सबसे पहले, ठीक है। इसके बाद एक चीज़ क्या करनी है आपको कि ये जो, जो मुझे पसंद नहीं है वो आपके ऊपर है, आप भी कैसे बना सकते हैं, ग्रिड लाइंस की ज़रूरत नहीं है आपको, ठीक है। और दूसरी जो चार्ट टाइटल है उसकी भी यहाँ पर ज़रूरत नहीं है, तो ये यहाँ पर जाके आपको राइट में चार्ट एलिमेंट्स में ये सबसे पहले दो चीज़ों को आप हटा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद ये अभी यहाँ पर इसकी भी ज़रूरत नहीं है, मैं ये एक्सेस की भी ज़रूरत नहीं है, ये भी हमने डिलीट कर दिया। तो सबसे पहले तो चार्ट को मैं थोड़ा सा छोटा करके एक तरफ रख देता हूँ और यहाँ पर बनाते हैं हम स्लाइड्स। स्लाइड्स बनाने के लिए क्या करना है आपको, फॉर्मेट पर क्लिक करना है और फॉर्मेट में आपको ले लेना है एक शेप ले लेना है रेक्टेंगुलर वाला। रेक्टेंगुलर में भी अगर आप ये वाला लेंगे सेकंड नंबर का राउंडेड कॉर्नर तो ज़्यादा बेटर होगा। अब ये मैंने यहाँ पर एक शेप ले लिया, ओके, और फिर इस शेप को लेके सबसे पहले इसको थोड़ा राउंडेड कर दिया। ये जो बीच वाला बटन होता है आपको ये जो दिखता है ये लेंगे आप तो ये इस तरह से छोटा हो जाएगा और ये राउंडेड हो जाएगा कम्प्लीटली। सेकंड आपको क्या करना है, इसमें, इसमें कोई भी एक कलर चूज़ करना है आपको, जो भी आपको स्लाइड जिस कलर की बनानी है। तो मैंने उसकी स्लाइड की आउटलाइन भी वही दे दी और स्लाइड को फिल भी सेम कलर से कर दिया। और थोड़ा सा इफेक्ट डालना है तो आप यहाँ पर ले लीजिए ग्रेडियंट फिल। ग्रेडियंट फिल जब आप लेंगे तो आपको ये इस तरह से दिखेगा और इसमें भी काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलते हैं आपको ग्रेडियंट्स में। जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा है ऊपर लाइट है और नीचे डार्क है, और इसमें जैसे मैंने, ए, कलर ये वाला लिया हुआ है और आपको डायरेक्शंस भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ऊपर आपको डायरेक्ट डार्क दिखाना है तो आप ये भी कर सकते हैं इस तरह से, लेकिन हम यही ले लेते हैं, ये ज़्यादा अच्छा दिखेगा, नीचे से डार्क और ऊपर थोड़ा सा लाइट कलर दिखेगा इसका, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसके साथ में क्या करना है आपको, इसी शेप को कॉपी करके एक और इसकी कॉपी आपको बना देनी है। इसकी कॉपी आपको बना के करना क्या है कि इसमें थोड़ा सा चेंज कर देना है दूसरे वाले में। इसका जो शेप फिल है वो आपको नो फिल कर देना है और शेप का आउटलाइन एज इट इज़ रहने देना है। तो ये दोनों एक जैसे हो जाएंगे। अब इसके बाद सबसे पहले ये जो आपका फील्ड वाला शेप है इसको आपको कॉपी कर लेना है और आपको ये जो आपका डेटा है जिसमें जो अचीवमेंट वाला है, जिसके परसेंट जिसके बेस पे आपको चार्ट बनाना है, ये ज़रूरी है। देखिए चार्ट में जब आप डेटा बनाते हैं तो आप किसी और डेटा पर बनाएंगे, मैं एक सैंपल दिखा रहा हूँ, तो बेस समझना बहुत ज़रूरी है कि दो आपको यहाँ पर एलिमेंट्स दिख रहे हैं, लेकिन दो में से किसको आपको डार्क वाला यूज़ करना है, किसको आपको लाइट वाला यूज़ करना है, मतलब विदाउट फिल, ये समझना ज़रूरी है। तो यहाँ पर आपको जो अचीवमेंट वाला आपका नंबर है उसमें आपको ये डार्क वाला फिल करना है। तो आपने कॉपी किया, इसको शेप को कॉपी करना है और यहाँ पर क्लिक किया, जो आपका अचीवमेंट वाला सीरीज़ है, और उसको आपने पेस्ट कर दिया। तो एक ये हो गया। अब दूसरा आया आपका ये ब्लैंक वाला, तो ब्लैंक वाले को आपको सिलेक्ट करना है, कॉपी करना है और जो आपका 100% जो सपोर्ट कॉलम वाला आपका सीरीज़ दिख रहा है उस पर आपको इसको पेस्ट करना है। अब जो नेक्स्ट स्टेप है हमारा वो ये है कि ये जो फील्ड वाला कॉलम है वो इसके ऊपर आना चाहिए। तो उसके लिए हमें करना पड़ेगा दो चीज़ें। एक तो आपको ये जो 219% दिख रहा है इसको आपको कम करना पड़ेगा। इसको आपको करना पड़ेगा अप्रॉक्सीमेटली 100 के आसपास या फिर 75% टू 100 के आसपास। जब आप इसको कर देंगे तो फिर ये एक दूसरे के ऊपर आ जाएंगे और आपका जो आप शेप बनाना चाहते हैं वो इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा। तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर 75% कर दिया इसको और ये सीरीज़ ऊपर ओवरलैप को मैंने कर दिया है 100%। तो सीरीज़ ओवरलैप को देखिए, जैसे ही आपने 100% किया और गैप विड्थ को ये किया तो ये आपके डेटा रेडी हो गया। अच्छा, इसके पहले हमें एक चीज़ और करनी थी, वो रह गई। तो एक इसको मैं अभी कंट्रोल जेड करता हूँ। आपको करना क्या है, इस सीरीज़ को सिलेक्ट करके और यहाँ पर जाना है आपको और इसमें स्टैक एंड स्केल विथ कर देना है। ओके, फिर अगेन दूसरा वाले ऑप्शन में भी स्टैक एंड स्केल विथ कर देना है आपको। ये आपको पहले वाले ऑप्शन के पहले क्यों करना है, क्योंकि फिर जब वो एक दूसरे के ऊपर आ जाएंगे तब फिर आप ये ऑप्शन सिलेक्ट नहीं कर पाएंगे। तो स्टैक एंड स्केल विद हमने कर लिया। क्यों किया है ये, ये भी बता देता हूँ, क्योंकि ये दोनों को हमें बराबर की मात्रा में लेके आना है। मतलब इसकी लंबाई भी एक्चुअली इतनी ही हो गई है, अभी ये दिख नहीं रहा है, बट ये हाइट इसकी पूरी इमेज इसके बराबर हो गई है। स्टैक एंड स्केल विद में होता क्या है कि आपके दोनों सीरीज इक्विवेलेंट हो जाते हैं, तो ये हमने इक्विवेलेंट कर लिए यहाँ पर, ठीक है। अब इसके बाद हम वापस जाते हैं वहाँ पर और फिर से अपने जो दो ऑप्शंस हमने चूज़ किए थे वो फिर से कर देते हैं। तो यहाँ पर जैसे हम हंड्रेड परसेंट कर दें और ये सेवेंटी फाइव परसेंट हमारा है ही, तो ये हम यहाँ तक आ गए। अब एक, अब इसको, इनको हम डिलीट कर सकते हैं, इनकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है, अब इनको हम हटा देते हैं। अब एक और चीज़ जो आपको करनी है, आपको यहाँ पर अचीवमेंट लेकर आने हैं। तो अचीवमेंट लेकर आने के लिए क्या करना होगा आपको, आप सिंपल एक क्या कीजिए कि ये डेटा को कॉपी कीजिए यहाँ से, ठीक है, क्योंकि हमें इस चार्ट में एक और चार्ट जोड़ना है। बेसिकली हम एक और लाइन चार्ट जोड़ने वाले हैं। तो उसका शॉर्टकट क्या होता है कि आपने इसको कॉपी किया, चार्ट को सिलेक्ट किया और ये पेस्ट कर दिया। तो अब हो क्या गया कि ये जो सीरीज़ है, ये जो वैल्यूज़ है, ये यहाँ पर आपके चार्ट में एक्टिवेट हो गई है। और कौन से बेसिक जो चार्ट होता है, बाय डिफ़ॉल्ट जो चार्ट होता है वो होता है आपका ये वाला कॉलम चार्ट। कॉलम चार्ट के फॉर्म में ये यहाँ पर एक्टिवेट हो गई है। लेकिन अब हमें ये कॉलम चार्ट नहीं चाहिए, हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए लाइन चार्ट। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर राइट क्लिक करना है और चेंज सीरीज चार्ट टाइप में जाना है। चेंज सीरीज चार्ट टाइप में आप देखोगे कि देखिए यहाँ पर अब तीन लाइनें दिख रही हैं हमको, अचीवमेंट, सपोर्ट कॉलम जो हमारे पहले से थे, और थर्ड हो गया ये। और इसमें क्या करना है आपको कि ये डॉटेड वाला ले लेना है, line with dotted. Line with dotted पहले तो ले लेना है, ओके कर देना है। फिर हमें लाइन की ज़रूरत है नहीं, तो हम दो तीन ऑप्शन है लाइन को हटाने के, लेकिन हम एक सिंपल फॉर्मेट में जाके हमें ये सिलेक्ट करना होगा, शेप आउटलाइन में जाके और नो आउटलाइन कर दिया। तो ये देखिए, ये सिंपल आपका चार्ट में डॉटेड यहाँ पर आ गए। अब क्या करना है, थोड़ा सा इसको और खूबसूरत बनाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर जाएंगे इंसर्ट में और यहाँ से एक कोई भी शेप ले लेंगे। जैसे हम ये एक गोल वाला शेप ले लें, इसको यहाँ पर रखा, थोड़ा सा छोटा किया और लगभग आपको साइज़ कितना बनाना है, जितना आपका ये है इतना साइज़ आपको बना लेना है। यहाँ पर रख के भी बना सकते हैं आप। साइज़ को देखिए, ये परफेक्ट साइज़ है। अब इसको मैं वापस यहाँ ले जाता हूँ और फिर क्या करना है आपको कि अपनी चॉइस के हिसाब से और जो भी आपको ब्यूटीफुल लगे कलर आपके चार्ट में, वो आपको इसको कलर कर देना है। जैसे यहाँ पर मैं डार्क रेड अगर करूँ तो शायद ये अच्छा लगेगा। इसको मैं डार्क रेड कर दिया, शेप फिल कर दिया और शेप का आउटलाइन भी डार्क रेड कर दिया। इसके बाद अगर कोई इफेक्ट देना है आपको तो वो भी आप दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम शेप इफेक्ट में जाएं प्रीसेट में जाएं और समझो ये प्रीसेट थ्री वाला ऑप्शन चूज़ कर लें। अब इसको करना क्या है, आपको कॉपी करना है, बहुत सिंपल है। और ये जो डॉटेड है ना, इनको सिलेक्ट करके और आपको पेस्ट कर देना है। तो ये देखिए, ये सारे डॉटेड की जगह पर ये रिप्लेस हो गया। अब एक और चीज़ हमें चाहिए यहाँ पर, क्योंकि देखिए हमने चार्ट्स में कुछ भी हेडिंग वगैरह नहीं रखी है, तो ये तो समझ आ रहा है कि ये कुछ अचीवमेंट के नंबर्स हैं, बट नंबर्स भी दिखना चाहिए। तो करना क्या है, आपको राइट क्लिक करना है ये डॉटेड पर, ये चार्ट पर राइट क्लिक करना है और ऐड डेटा लेबल्स कर देना है। ऐड डेटा लेबल्स में ये अभी बाहर आ रहा है तो अच्छा नहीं लग रहा है, तो क्या करोगे आप, और यहाँ पर देखोगे डेटा लेबल्स में आपको सेंटर वाला ऑप्शन चूज़ कर लेना है। सिंपल है बहुत। अब इसमें देखिए दो ऑप्शन है आपके पास, एक या तो आप इस तरह का ये पीच कलर रख सकते हैं या फिर वाइट कलर रख सकते हैं। तो देख लेते हैं दोनों में से कौन सा अच्छा लगेगा। अगर ये है या फिर दूसरा आप इसको वाइट कलर देंगे तो भी देख सकते हैं कि ये भी ज़्यादा अट्रैक्टिव है। तो इसको मैं वाइट कलर दे देता हूँ, ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और थोड़ा सा फॉन्ट छोटा कर देता हूँ ताकि ये वो सर्किल के अंदर ही रहे। अब हमें इस सर्किल की कोई ज़रूरत नहीं, इसको डिलीट कर देते हैं। चार्ट हमारा लगभग रेडी है। एक इसमें अभी थोड़ी सी कमी है जिसको भी हम शायद अभी पूरा कर देंगे। अभी मैं इस चार्ट में थोड़ा सा चेंजेस करके देख लेता हूँ, अगर यहाँ पर चेंजेस होता है तो वो इफ़ेक्ट आ रहा है कि नहीं। हाँ, ये इफ़ेक्ट आ रहा है। जैसे मैंने यहाँ पर 58% किया और 75% किया, इसको 41 करूँ तो ये इफ़ेक्ट यहाँ पर आ रहा है। ठीक है, अभी इस सर्किल की हमें कोई ज़रूरत नहीं है, एक्सिस की, फॉर्मेट एक्सिस की हमें कोई ज़रूरत नहीं है, इसको हमने हटा दिया। और थोड़ा सा और फॉर्मेटिंग कर सकते हैं आप कि ये जो नीचे वाली लाइन है इसको भी आप इस कलर से मैच कर दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि ये अभी एकदम अलग दिख रहा है। तो इसके लिए आप सिंपल फॉर्मेट में जाएं, एक तो आप इसको शेप को कोई कलर दे दें, और हम तो कहें सेम ही कलर दें तो ज़्यादा बेटर है। और एक थोड़ा सा इसका जो लाइन है वो भी आप थोड़ा सा मोटा कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे हमने थ्री या फोर नंबर ले लें, और इसके बाद इसका जो ये है कलर है, जो फॉन्ट के कलर हैं, उनको भी हमें कलर कर देना चाहिए। तो हमें इधर होम में जाएंगे और यहाँ पर सेम कलर ले लेंगे हम। ये पीच कलर हमने ले लिया फॉन्ट में, सॉरी फॉन्ट का कलर लेना है हमें, बैकग्राउंड में कलर देने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसमें बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। आप फॉर्मेट में जाके यहाँ पर जब आप शेप्स में, इसमें जब शेप आउटलाइन में जाते हैं तो काफ़ी सारी इसमें फॉर्मेटिंग मिलती है, जो भी आपको डिपेंड करता है। आप जैसे कि ये एक फॉर्मेटिंग है, ये ले सकते हैं, या इसके नीचे की ये एक फॉर्मेटिंग है, ये ले सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है आपकी चॉइस के ऊपर, आपको क्या पसंद है चार्ट में। थोड़ा सा ये मोटा हो गया है तो मैं इसको और थोड़ा सी छोटा कर देता हूँ इसको।
थ्री के आसपास रख देता हूँ तो ये बेटर लगेगी। अब इसके बाद अगर आपको लगता है कि चार्ट में टाइटल की ज़रूरत है तो आप यहाँ पर जाइए प्लस में चार्ट एलिमेंट्स का आप हमेशा यूज़ कीजिए, ये हमेशा आप निकाल सकते हैं, इसमें से ऐड कर सकते हैं। चार्ट टाइटल में जाइए और सिंपल चार्ट टाइटल पर क्लिक कर दीजिए और लिख दीजिए यहाँ पर रेवेन्यू टारगेट वर्सेस एक्चुअल्स, और फिर इसको भी आप अपने हिसाब से कलर वगैरह दे सकते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर ये कलर दे दें। तो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर हाँ तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि फ़िलहाल मैं चार्ट्स के ऊपर काम कर रहा हूँ और अगले कुछ दिनों में आपको चार्ट्स के बहुत सारे वेरिएंट आपको देखने को मिलेंगे।